दोस्तों, आज का लेक्चर है आयनिक साम्य। पहला सवाल, निम्न में से कौन सा दुर्बल अम्ल है? तो देखिए, परक्लोरिक अम्ल H C L O four, सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल या सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four और एच सी एल, ये दुर्बल अम्ल नहीं होते, ये प्रबल अम्ल में आते हैं। और H three B O three जो है वो आपका दुर्बल अम्ल होता है। इसी प्रकार नमस्कार दोस्तों, आज का टॉपिक है आयनिक साम्य। पहला सवाल है, निम्न में से कौन सा दुर्बल अम्ल है? तो देखिए, दुर्बल अम्ल H three B O three है। H C L O four, H two S O four और एच सी एल जो है वो प्रबल अम्लों में आते हैं। अगला सवाल है, निम्न में से कौन सा दुर्बल क्षार है? तो देखिए, L I O H, N A O H और K O H, lithium hydroxide, sodium hydroxide और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड जो है वो प्रबल क्षार होते हैं। एन एच फोर ओ एच दुर्बल क्षारों की श्रेणी में आता है। अगला सवाल है, आरेनियस सिद्धांत केवल विलयन में लागू होता है, अतः निम्न में से कौन सा गैसीय अवस्था में अम्ल नहीं होता है? तो देखिए, गैसीय अवस्था में एच सी एल अम्ल नहीं होता है। अगला सवाल है, निम्न में से कौन सा संबंध सही है? तो देखिए, P K A plus P K B is equal to fourteen होता है, यह संबंध बिल्कुल सही है। यह सवाल आ सकता है। अगला सवाल है, यह सवाल सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है, इस सवाल को पूछा जा सकता है कि फास्फोरिक अम्ल एक थ्री क्षारकीय अम्ल है, इसका आयनन तीन पदों में होता है। इसके प्रथम, द्वितीय व तृतीय आयनन स्थिरांक क्रमशः के ए वन, के ए टू व के ए थ्री हो तो आपको इनका क्रम पूछा है तो देखिए इसका आंसर आपका है वो है K A one greater than K A two greater than K A three. इसका मतलब क्या है कि किसी भी यौगिक का आयनन जितने पदों में होता है तो उसका प्रथम आयनन स्थिरांक ज़्यादा होता है। इसका कारण ये होता है कि पहली बार में वो प्रबलता से वियोजित होता है, उसके बाद में कम, उसके बाद कम, तो जो वियोजन का क्रम है यानी आयनन स्थिरांक का जो क्रम होगा वो पहला ज़्यादा होगा दूसरे से और दूसरा ज़्यादा होगा तीसरे से। तो आपका आंसर होगा, अगर त्रिक्षारकीय अम्ल है तो पहला, दूसरा, तीसरा, अगर द्विक्षारकीय अम्ल है तो पहला और दूसरा, यानी जितने क्षारकीय अम्ल होता है उतने ही पदों में उसका आयनन होता है और उनका साम्य स्थिरांक सबसे पहले वाला ज़्यादा होता है, यानी कि K A one greater than K A two greater than K A three. अगला सवाल है, जल का आयनिक गुणनफल के डब्ल्यू का मान ताप पर निर्भर करता है, ताप बढ़ाने पर आयनिक गुणनफल का मान होता है। तो देखिए ताप बढ़ाएंगे तो आयनिक गुणनफल जो है उसका मान बढ़ जाता है। अगला सवाल है, हाइड्रोजन आयन सांद्रता H plus के ऋणात्मक लघुगणक को पीएच कहते हैं। जी हाँ, पीएच बराबर होता है minus log of H plus. यदि कोई यौगिक उदासीन है तो उसकी हाइड्रोजन सांद्रता का मान होगा। तो देखिए हाइड्रोजन सांद्रता का जो मान है वो आपका होगा दस की पावर माइनस सात, क्योंकि देखो हाइड्रोजन सांद्रता का मान आपसे पूछा है और आपको पता है कि उदासीन की पीएच कितनी होती है, सात, ठीक है। तो minus log of ten to की पावर माइनस सेवन से सेवन आगे आता है तो माइनस और माइनस प्लस हो गए सात बन जाता है। तो इसका मतलब हाइड्रोजन सांद्रता का मान दस की पावर माइनस सात होगा, जबकि उसकी पीएच का मान कितना होगा, सात। M by twenty H two S O four की पीएच ज्ञात कीजिए, तो पीएच का मान आप निकाल सकते हो। इसका मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा जिसके अंदर पीएच तीन तरीकों से निकाली जाती है। तो इसका आंसर जो आपका है वो है एक। अगला सवाल है, दस की पावर माइनस आठ एन, एन का मतलब है नॉर्मलता, एच सी एल की पीएच ज्ञात कीजिए, तो इस पीएच का मान आता है छः पॉइंट नौ छः। ये सवाल दोनों मैं एक वीडियो लेक्चर के जरिए बताऊंगा। अगला सवाल है, निम्न में से किन से बने लवणों का जल अपघटन नहीं होता है? तो देखिए प्रबल अम्ल व प्रबल क्षार से बने लवणों का जल अपघटन नहीं होता है। अगला सवाल है, लवण जिनकी पीएच का मान सात होता है तथा वे उदासीन होते हैं, निम्न में से किन से बनते हैं? तो देखिए प्रबल अम्ल व प्रबल क्षार से बने लवणों का जल अपघटन नहीं होता और वे उदासीन होते हैं और उनकी पीएच का मान सात होता है। तो प्रबल अम्ल व प्रबल क्षार। अगला सवाल है, दुर्बल अम्ल व प्रबल क्षार से बने लवण का जल अपघटन करने पर विलयन की प्रकृति होगी। देखिए दुर्बल अम्ल व प्रबल क्षार है तो इनका जब जल अपघटन करेंगे तो जो विलयन की प्रकृति होगी वो क्षारीय होगी। इसी प्रकार प्रबल अम्ल व दुर्बल क्षार से बने लवण का जल अपघटन करने पर विलयन की प्रकृति क्या हो जाएगी, आपकी अम्लीय, क्योंकि इसमें प्रबल अम्ल है।
अगला सवाल है, दुर्बल अम्ल व दुर्बल क्षार से बने लवणों के लिए सत्य है। तो देखिए, दुर्बल अम्ल व दुर्बल क्षार से बने लवणों की जो पीएच है वो सात से कम हो सकती है, सात से ज़्यादा हो सकती है या सात भी हो सकती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अम्लीय, क्षारीय या उदासीन हो सकते हैं। और जल अपघटन की जो मात्रा है वो विलयन की सांद्रता पर निर्भर नहीं करती है। तो आपके आंसर जो है वो ब व स दोनों हो गए। अगला सवाल है, ऐसे विलयन जिसमें अम्ल या क्षार की कुछ मात्रा मिलाने पर भी उसके पीएच का मान अपरिवर्तित रहता है कहलाते हैं। तो देखिए, इस प्रकार का जो विलयन होता है जिसमें अम्ल या क्षार की मात्रा मिलाने पर भी पीएच चेंज नहीं होती तो उसे बफर विलयन कहते हैं। अगला सवाल पूछा है, बफर विलयन के लिए सत्य है। तो देखिए, बफर विलयन के लिए क्या सत्य है वो देखते हैं। अम्लीय बफर दुर्बल अम्ल व प्रबल क्षार से बनता है, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। क्षारीय बफर दुर्बल क्षार व प्रबल अम्ल से बनता है, ये भी बिल्कुल सही है। बफर विलयन पीएच परिवर्तन का प्रतिरोध करता है, ये बात भी सही है। तो आपके आंसर सारे के सारे यहाँ पे सही हो गए। अगला सवाल है, प्रबल अम्ल व प्रबल क्षार के मध्य अनुपा-, अनुमापन के लिए सत्य है। देखिए, ये सवाल आपके पिछले वाले एग्जाम में आया हुआ है। उसके अंदर आपसे ये पूछा था कि अनुमापन करते हैं प्रबल अम्ल प्रबल क्षार का, प्रबल अम्ल दुर्बल क्षार का, या दुर्बल अम्ल प्रबल क्षार का, या दुर्बल अम्ल दुर्बल क्षार का, तो उसके लिए कौन से सूचक उपयुक्त है। तो उसी से रिलेटेड सवाल मैंने ये डिस्कस किया। देखिए कि प्रबल अम्ल व प्रबल क्षार के मध्य अनुमापन के लिए क्या सत्य है। तो देखिए, इनकी पीएच परास जो होती है वो तीन से दस होती है। मेथिल ऑरेंज व फिनोप्थलीन दोनों इसके अंदर उपयोग में आते हैं, यानी प्रबल अम्ल व प्रबल क्षारों में। और एच सी एल और एन ए ओ एच का अनुमापन भी प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार का अनुमापन होता है। तो सारे के सारे सही है। तो प्रबल अम्ल व प्रबल क्षार के लिए क्या होता है, मेथिल ऑरेंज और फिनोप्थलीन दोनों आ जाते हैं। अगला है कि प्रबल अम्ल व दुर्बल क्षार के मध्य अनुमापन के लिए सत्य है। तो पीएच की परास तीन से सात होती है, मेथिल ऑरेंज उपयुक्त होता है और फिनोप्थलीन उपयुक्त नहीं होता। तो इसके अंदर सारे के सारे स्टेटमेंट सही हो गए कि इसमें केवल मेथिल ऑरेंज आ पाता है, फिनोप्थलीन नहीं आता। इसी प्रकार दुर्बल अम्ल व दुर्बल क्षार के मध्य अनुमापन के लिए क्या सत्य है कि पीएच दो से तीन में होती है और मेथिल ऑरेंज और फिनोप्थलीन दोनों ही नहीं आते, रंग परिवर्तन भी स्पष्ट नहीं दिखता। तो आपका ये आंसर सारे के सारे सही हो गए।
और अगला सवाल है कि दुर्बल अम्ल व प्रबल क्षार के मध्य अनुमापन के लिए सत्य है, तो इनकी पीएच साढ़े छः से दस होती है, फिनोप्थलीन ही उपयुक्त होता है, मेथिल ऑरेंज उपयुक्त नहीं होता है, तो सारे आंसर सही हो गए। तो ये चारों सवाल पिछली बार आए हुए हैं, तो उनको उन्होंने मैचिंग के जरिए बताया था कि प्रबल अम्ल प्रबल क्षार, दुर्बल अम्ल दुर्बल क्षार, प्रबल अम्ल दुर्बल क्षार, दुर्बल क्षार प्रबल अम्ल, फिर उनके सामने सूचक दे दिए थे, आपको मिलान करना था कि कौन सा कौन सा।